में इसला स्मिंट में कर देखे लिए नमस्ति जेश्यकृष्णा विल्कम टू मैं चैनल कैसे हैं आप सब और ये है सटर्डे शनिवार के सुभह का वीडियो है और पीहु के टिफिन तयार हो गया है क्योंकि शनिवार को मेगी पास्ता कुछ भी स्पेशल जा सकता है तो मेगी ही ले जाती है नमकी नो बिस्कित भी थोड़े से रख दी हैं हलाकि बिस्कित भी खाती नहीं मेठा पर मेंद का फ्रेंड के साथ क्या पता खा ले वो चलेगी फी मिन्हा के आई थी कपड़े आज में बाद में धूंगी पहले मिन्हा लू मैने कब मैने नाते हूं तो फी ठाकुर जी भी खाकुर जी की सेवा पूजा हो गई है भोग लग गया है अब जो खाटा बनेगा तो भी लग जाएगा एक बार का तो पीने लगा दिया है पूजा पार्ट मेरे हो गए थी उसके बाद में में सबजीयां अगरे निकाल रहे थी उन्हें बता रहे थी कितनी सारा साग लेक जाएं सरसो पालक और इसमें बत्वा है तो शाम को यह बनने वाला है और अमरिकन बुट्टा ना मार्केट में बॉइल कर आवा 30 रुपे कर एक बुट्टा मिलता है और इससे नए सस्ते पढ़ जाते हैं घर ही ले आते हैं तो इनको बॉइल करके अमरिकन बुट्टे आज बनाएंगे भर्वा बेंगन रेसेपी में आपके असाथ में शेयर कर रही हूं बहुट्टे में पहले से चोप मतलब इससे कट लगा दे जिससे बर्वा बेंगन मनाते हैं तो इसमें मसाला भर के फिर तेल में छोकते हैं लेकिन मैंने पहले नको निकाल लिया है और इ कूट के डाला है मतलब और फिर ना टमाटर डाल दिया है थोड़ा सा नमक डाल के इसको ढख देंगे ताकि जल्दी गल जाए टमाटर क्योंकि ग्रेवी तो बनाई नहीं पीसा नहीं है बार एक बार चोपी है सब चीज और फिर बस हल्दी धनिया मिर्ची अपने स्वाद क देली डालते है एक चमच हुई सब डालके मसाल दाने के मसाले और एक ग्लास में पर डाला है पानी है तो बहरवा बेंगन में मैंने पानी डाला है और इस तरह से पानी के अंदर इसको ढखके रखके और इसको मतले देखे सारा पानी सूक गया है और यह बहरवा बहरवा हो में और तो बाजरी सेखे थे, नयुक्त कस सबर्बांना है है रोटी के उपमां है है और में ड्यून कपड़ेंड सब्सक्राइब जबंगे हुआ है, यह जदा जाया हुआ कैसा रोटी जहीतर आरहीत नहीं, तो दोमके में अमेड्यों कपड़ कप्रोश है। विंटर की वज़े से तो बैस मैं जा रही हूं छत पे कपड़े दोने के लिए बात्रोम उपर भी है नीचे भी है जब तक पानी भर रहा है कपड़े गल रहे हैं तब थोड़ी सी दूप खा लेती हूं क्योंकि मैं और उसके बाद में पानी दे दूँगी सरफ में पानी दे देती हूं क्योंकि फिर हाथ से दूँगी में और ड्राय कर लूँगी क्योंकि धूप जाने ही वाली है इसलिए तो सरफ में कपड़े गल रहे हैं जब तक में ने का पोदों में पानी दे देती हूं और इसके बाद में सारे कपड़े दुल चुके हैं यह देखिए पीग़ो के कितन सारे वूणि कपड़े निकले हैं और जई-जी के निकले हैं तो कपड़े मेरे सारे धूल चुके हैं और में फिर से नीचे जाओंगी कोई किचन आटा मेरा लग गया है सबजी बन गई आटा में लगा कि भीगो के गई थी ताकि रोटी इच्छी बन जाए वह सर्दियों में नारिल का तेली इस तरह से जम जाता है इस वाली बोटल से त प्रवा बेंगन गुड़ है टमाटर मिर्ची की सबजी है तो आज सुबै का खाना ये है और खाना कहने के बाद में लगी सर्दी तस वेटर डाला और फिर सारे काम किचन मितलाओ बरतन बरतन ते हात वात मासते हो उतना होता निया फिर भी नीचे से फिर उपर आई और मु तो वीडियो को लाइक कर लेना शेर कर लेना और सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे तो बाई